प्लीज मुझे नया मोबाइल चाहिए अभी क्या अरे मगत तेरे पास तो है मुबाइल एक अभी एक किसलिए चाहिए अरे पापा मैं क्या करूँ यह बिल्कुल काम नहीं कर रहुं है जना फात साल पहले अपने से खरात के मेरे को दिया था बहुत डिस्टप कर रहा है इसका स्क्रीन बहुत प्रॉबलेमिं स्टिंगु कर रहा है ब्लीज मेरेख नए फोन दे दीजिए जैए पात साल से मैं इस को यूज कर रहा हूँ यह तो मेरे को कभी प्रॉब्लेम नहीं करता है तो कैसे फोन है आजकल से पांच साल में खड़ाब हो जाता है अजीब है या मैं तो हमेशा कहता हूं कि माल जितना पुराना होता है उतना ही असरदार होता है और साइज भले छोटी हो फेकने में मज़धार होता है पापा मुझे अब आपल का मूबाइल चाहिए मुझे वो आइपोन चाहिए मिने को पलीज पलीज यानि तु वो खाए हुए सेप के बारे में बात कर रहा है जिस मोबाइल के पीज़े वो एक खाए हुए सेप का सिंबल लगता है वो ये खाए हुए सेप का किमत आस्मान के भाव पर और तु उसे खरीदने का बात कर रहा है उसका जो कीमत है ना मैं जो सुना उसमे तो हमारे दिवाली का बाजार हो जाएगा तेरे दो माईने का स्कूल का फीज हो जाएगा और उसको खड़ीतने का बोल रहे क्या चड़ी बनी हैं बेचके अब मैं उसे खड़ीदू तो पांच साल पुराना है तो नहीं चलते तो हो गया रहे तो मेरे बापको भी अब एक्सेंज कर लेगा रास्ते पे जाकर चल एक्सेंज कर लेते हैं मेरे को एक्सेंज कर ले चल अरे पापा आपको पता नहीं वह फोन बहुत हाइटेक है और बहुत easy to use है मानता हूँ वह थोड़ा महंगा है लेकिन आप इसे देखिए यह बहुत पुरा नारुता स्क्रीन बहुत छोटा है वो जिस फोन का बात कर रहा हूँ आपको वो जो खाया हुआ से जिसे आइफोन कहते है उसका हर अपली एप्लिकेशन उसका अपना है पता यह वह कितना अच्छा फोन है वो बहुत सिल्की टच है उसका इसलिए मैं बो तुदरा है और बहुत सिल्की आउट्कूट है बाई है क्या- क्या मोला और तेरे को वह फी खड़ीसा का नोकिया ए चुदह जुदह हमेशे circuit लेकर बात्रूम में चलायता है पदSon लेकर के बात्रूम में क्यू जा था और घंटो तक में वहाओ पर तेख उतना महेंगा फोन खड़ित के दिया है पानी में गिडा देगा कभी तो बात्रूमें इतना देर क्या करता है एक फोन लेकर तो आपको खड़िते ने का मतलब क्या है माल भेकता है ने ने बाल भेकता हूँ मतलब बाल काटता हूँ जो सफेद सफेद बाल हो गया है ना मेरे थोड़े उन्हें उतर उधर के उधर ही फेकता हूँ हाँ हाँ और तु आजकल जादा शेंपू क्यों उसकरता है रहे रहे मैं पिछले १िन गया था थोड़ा सा शेंपू देखा मैं जमीन चाथव में पड़ा था मैं उसबे फिसल के गिरने ही वाला था इतना शेंपू क्यों उसकर रहा है अजकल लेकिन एक बात भी है तु शेंपू कर इसको तो शेंपू का बोतल इतना खाली तो नहीं हुआ तो इतना शेंपू तो कहां से ला रहा है सही है इतना खर्चा मत कर भाई वरना फ्यूचर में बौरो करना पड़ेगा क्या रस पास क्या रस पास